नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारा Rashifal Dham यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 8 और 9 फरवरी तुला राशिफल के बारे में कि यह दो दिनों में कलयुग में भी होगा बड़ा चमत्कार। जी हाँ दोस्तों, आप अभी यह दो दिनों में एक बड़ा कामयाबी हासिल करने वाले हैं। दोस्तों, इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। इस वीडियो में हम आपको एक फ़ायदा भी बताएंगे और आपको किन चीज़ों से सावधान रहना होगा, आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाले हैं, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहने वाला है और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी भी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। दोस्तों, आपकी भी राशि तुला है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारे न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि यह दो दिनों में आप कलयुग में कैसे बड़ा चमत्कारी हासिल करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं चाणक्य नीति के बारे में। दोस्तों, चाणक्य नीति का मानना है कि कुछ लोग के पास दुनिया की सभी सुख सुविधा होती है, लेकिन फिर भी उनके पास शांति नहीं होती है। शांति तभी आती है जब व्यक्ति अपने मन पर वश कर ले। संसार में जिस व्यक्ति ने शांति को ढूंढ लिया, समझिए उसका जीवन सफल हो गया है। दोस्तों, यह तीन दिनों में आपकी गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल है। आपका सकारात्मक नजरिया आपके व्यक्तित्व को और प्रभावशाली बनाएगा। अपनी दिनचर्या को बहुत ही अनुशासित और व्यवस्थित बनाकर रखें, इससे आपके कई रुके हुए कार्य हल हो जाएंगे। दोस्तों, आप पिछले समय में किसी को जो उधार दिए होंगे वह आपस मिलने की पूरी संभावना है। ध्यांतरण युवाओं को प्रोफेशनल पढ़ाई में उचित सफलता मिलेगी। अगर घर परिवर्तन संबंधी कोई योजना बन रही है, आज उस पर अमल करने का उचित समय है। पारिवारिक या सामाजिक गतिविधियों में आपका खास सहयोग रहेगा। घर में नज़दीकी संबंधियों का आगमन होगा। आपसी मेल मिलाप और विचार विमर्श कुछ समस्याओं का समाधान भी निकाल लेगा। अपने मेल मिलाप और विचार विमर्श कुछ समस्याओं का समाधान भी निकलेगा। दोस्तों, दिन के दूसरे दिन आपको कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि आपका इंतजार कर रही है, परंतु सही समय का सही सदुपयोग करना आपकी क्षमता पर निर्भर करता है। महिलाओं के लिए समय विशेष रूप से अनुकूल है। वो अपने व्यक्तित्व तथा प्रोफेशनल गतिविधियों को सुचारू रूप से निर्वाह करेगी। दोस्तों, युवा वर्ग अभी अपनी उपलब्धि को लेकर संतुष्ट रहेंगे। अभी उन्हें और अधिक मेहनत करने की जरूरत है। कोई भी निर्णय तुरंत लेने के प्रयास करें। दोस्तों, ज़्यादा सोच विचार करने से महत्वपूर्ण उपलब्धि हाथ से निकल सकती है, इसलिए वह कार्य जल्द से जल्द कर लें। दोस्तों, व्यवसाय में संबंधित पब्लिक रिलेशन तथा मीडिया संबंधी कार्य में लाभदायक परिस्थितियां बन रही है। कार्यक्षेत्र में सहयोगियों और कर्मचारियों की सलाह पर भी ध्यान दें। उनका अनुभव तथा मेहनत व्यवसाय गतिविधियों को और अधिक बढ़ाएगा।
लव लाइफ में आपकी दोस्तों पति पत्नी के बीच व्यक्तिगत समस्या को लेकर कुछ मनमुटाव की स्थिति रह सकती है। प्रेम संबंध में एक दूसरे के भावनाओं को सम्मान करना जरूरी है। दोस्तों, यह तीन दिनों के अंदर में ही कोई सुखद और खुशी भरा समाचार मिलेगा, जिसकी वजह से आप खुद को बहुत ही हल्का फुल्का व तनावमुक्त महसूस करेंगे। युवाओं को किसी इंटरव्यू में सफलता मिलने से आत्मविश्वास बढ़ेगा और पूरी ऊर्जा तथा मेहनत से अपने कार्य को अंजाम देंगे। ज़्यादा सोच विचार में समय न लगाकर अपने कार्य को भी गति दें। दोस्तों, यह तीन दिनों में एक खास बात ध्यान रखनी है कि हर किसी पर विश्वास न करें तथा अपनी योजना को क्रियान्वित करने में समय लगाएं। कुछ अनावश्यक खर्चे भी आ सकती है। दोस्तों, आप विश्वास पर टिके हैं तो आप हमेशा ही आगे बढ़ेंगे, लेकिन दोस्तों आप किसी पर भी ज़्यादा विश्वास नहीं करना चाहिए। ज़्यादा विश्वास करना हमेशा खतरनाक साबित होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि कई बार लोग आपके इसी विश्वास का फ़ायदा उठाकर ऐसा हमला करते हैं कि आपका बचना मुश्किल हो जाता है। उस वक्त वो ये नहीं देखते हैं कि उनके सामने कौन खड़ा है। इसीलिए दोस्तों, किसी पर विश्वास भी इतना ज़्यादा नहीं करना चाहिए कि आपको नुकसान हो। दोस्तों, व्यवसाय संबंधी गतिविधियों में व्यवस्था बनी रहेगी, नई उपलब्धियां सामने आएगी। ज़्यादा सोच विचार करने में समय व्यर्थ ना करें तथा तुरंत निर्णय लें। ऑफिस में चल रही राजनीति से अपने आप को अलग रखें। जीवन साथी तथा परिवार सदस्यों की पूर्ण सहयोग मिलेगा। प्रेम प्रसंगों में नज़दीकियां बढ़ेगी। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो त्वचा संबंधी कोई एलर्जी हो सकती है। ज़्यादा भीड़ भाड़ तथा पॉल्यूशन जैसे स्थान पर जाने से परहेज करें। कभी-कभी स्वभाव में चिड़चिड़ापन और तनाव महसूस होगा। आत्म अवलोकन करें तथा अपने स्वास्थ्य के प्रति भी सजग रहें। महिलाएं अपने मान सम्मान के प्रति सजग रहें तथा ससुराल पक्ष के साथ संबंध खराब न होने दें। गुस्से और आवेश जैसी आदतों पर सुधार लाएं। भूमि अथवा वाहन से संबंधित कोई ऋण लेते समय उसके सभी पहलुओं पर सोच विचार अवश्य करें। दोस्तों, यह तीन दिनों में अपने गुस्से और आवेश पर काबू रखना है। दोस्तों, आप क्रोध कभी नहीं करें। क्रोध ऐसा जहर है जो व्यक्ति को मारता तो नहीं है, लेकिन उसको अपने जैसे विषैला बना देता है। जब आप सोचेंगे भला क्रोध किस व्यक्ति को विषैला कैसे बना सकता है, वो इसलिए क्योंकि अक्सर जब इंसान गुस्से में होता है तो अपना आपा खो बैठता है। सामने वाले को ऐसे शब्द बोल जाता है जो किसी जहर से कम नहीं लगते हैं। आप में से भी ऐसे बहुत से लोग होंगे जिन्हें क्रोध की वजह से बहुत से परेशानियों का सामना करना पड़ा होगा, क्योंकि क्रोध के आवेश में आकर अक्सर इंसान अपने पराये का लिहाज भूल जाता है, जिसके चलते वो अपने सबसे करीबी रिश्ते गंवा बैठता है। दोस्तों, क्रोध कभी भी नहीं करें, इसे दोस्तों आप हमेशा पीछे की ओर चल जाएंगे। इसलिए दोस्तों, क्रोध पे काबू रखेंगे तो आप हमेशा तरक्की और चमत्कारी की करीबी पहुंचेंगे और अनेक से कामयाबी भी हासिल करेंगे।
दोस्तों, कार्यक्षेत्र में व्यवस्था उचित बनी रहेगी। आपको अपने प्रयास तथा परिश्रम के उचित परिणाम भी हासिल होंगे। नौकरी पेशा लोगों को अपने कोई महत्वपूर्ण कार्यभार मिल सकता है, परंतु अपने सहयोगियों के साथ व्यवहार उचित बनाकर रखें। पुरानी नकारात्मक बातों को वर्तमान पर हावी न होने दें। ध्यान रखें कि छोटी सी गलतफहमी की वजह से मित्रों अथवा भाइयों के साथ संबंध खराब भी हो सकते हैं। दूसरों की बातों तथा सलाह पर भी ध्यान देना जरूरी है। दोस्तों, यह तीन दिनों में शेयर तेजी, मंदी आदि जैसे व्यवसाय में बहुत ही सोच समझकर निर्णय लें। इसमें बिजनेस में बहुत ही संजीदगी और गंभीरता से काम करने की जरूरत है। ऑफिस से संबंधित कार्यों में आपका कोई महत्वपूर्ण फैसला सबके लिए लाभदायक रहेगा। दोस्तों, आपकी किसी गतिविधि की वजह से समाज में कुछ मानहानि जैसी स्थिति बन सकती है। पड़ोसियों के साथ संबंध खराब न करें और ना ही व्यर्थ की गतिविधियों में अपना ध्यान दें। रुपए पैसे के संबंधी लेन देन अभी यह तीन दिनों में स्थगित ही रखें तो बेहतर होगा। कार्यस्थल में अभी कुछ दिक्कतें और चुनौतियां बनी रहेगी। इस समय रिस्क संबंधी किसी भी प्रकार की कार्य में समय और पैसा व्यर्थ न करें। दोस्तों, नौकरी पेशा लोगों को अपने कार्य समय पर पूरा न होने से तनाव रह सकता है। दोस्तों, परिवार के साथ किसी धार्मिक अथवा आध्यात्मिक स्थल में जाने का भी प्रोग्राम बनेगा तथा लव पार्टनर के साथ लॉन्ग ड्राइव पर जाना आपको खुशी प्रदान करेगा। दोस्तों, यह तीन दिनों में अपने ठंड से अपना बचाव रखें। इसमें जोड़ों अथवा घुटनों के दर्द परेशान कर सकते हैं। व्यक्तिगत उलझनों के कारण आप घर परिवार पर अधिक ध्यान नहीं दे पाएंगे, जिसकी वजह से सबकी नाराजगी झेलनी पड़ सकती है। सुकून और शांति बनाए रखने के लिए कुछ समय आध्यात्मिक गतिविधियों अथवा एकांत में जरूर व्यतीत करें। शारीरिक और मानसिक रूप से थकान और कमजोरी महसूस होगी। दोस्तों, आपके घर में किसी नन्हे मेहमान की किलकारी संबंधी खुशखबरी मिल सकती है। पारिवारिक वातावरण सुखद व सौहार्दपूर्ण बना रहेगा। आज आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। योगा और मेडिटेशन को अपनी दिनचर्या में शामिल करना जरूरी है। चलिए दोस्तों, आप बात कर लेते हैं आपके उपाय के बारे में।
दोस्तों, हर रोज रात को सोने से पहले हनुमान जी के सामने सरसों के तेल का मिट्टी का दीपक जलाएं और हनुमान चालीसा का पाठ करें। इससे धन संबंधी परेशानियां दूर होती है। आर्थिक परेशानियों से बाहर निकलने के लिए रामायण या श्री राम चरित्र मानस का पाठ करें या रोजाना इनके दोहे का पाठ करें। पढ़ें। प्रतिदिन हनुमान जी को धूप, अगरबत्ती और फूल चढ़ाते हुए पूजा करें। इससे आपकी सभी मनोकामनाएं भी पूर्ण हो जाएंगे।
दोस्तों, आप बात कर लेते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग गुलाबी है और भाग्यशाली अंक तीन है। दोस्तों, भगवान बजरंगबली का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय हनुमान जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।